हेलो एवरीवन, मैं ABDUL SADIQ एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक नई वीडियो लेकर के, और आज की वीडियो भी Pol science के असाइनमेंट पे होने वाली है। मैं और आप मिलके आप फिर Pol science का असाइनमेंट बनाएँगे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने पहले क्वेश्चन आपको करा दिया था, अगर वो क्वेश्चन आपने नहीं देखा है तो आप जाकर के नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड में उसकी लिंक दी हुई है, जाके आप उसको देखिए। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं। पहले, सबसे पहले तो आप ये बताइए आपने कितने असाइनमेंट बना लिए। I have completed my four assignment, मैंने अपने चार असाइनमेंट बना लिए और परसों तक मैं अपने सारे असाइनमेंट कंप्लीट कर लूँगा, जिससे मैं आपको जल्दी से सारी वीडियोस और पीडीएफ दे सकूँ। और अगर आप सारी वीडियोस और पीडीएफ चाहते हैं असाइनमेंट की तो जल्दी से मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी से, ताकि आपको ले-, आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट बिल्कुल जल्दी से मिल जाए और आप बिल्कुल ही असाइनमेंट बनाने के लिए जल्दी से हमारी वीडियो देख लें और हमसे आप चाहें तो पीडीएफ मंगा सकते हैं फ्री में। और ये मेरे पास पीडीएफ मैं इनकी बना करके आपको सेंड कर दूँगा अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के थ्रू, तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज का क्वेश्चन नंबर टू है जो स्वतंत्रता और समानता के बीच के संबंधों पर चर्चा कीजिए। हमारा क्वेश्चन है स्वतंत्रता और समानता के बीच के संबंधों पर चर्चा कीजिए। आज मैं आपको इसका फुल एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ इस क्वेश्चन का। तो चलिए सॉल्यूशन से शुरू करते हैं इसके। समानता का अधिकार। दोस्तों जानते हैं सबसे पहले समानता क्या है और समानता का अधिकार क्या है। समानता आप सभी जानते हैं, अधिकार मैं आपको बताऊँगा। समानता का अधिकार छह मौलिक अधिकारों में से एक है जो संविधान को के अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह में इसका वर्णन किया गया है। सामाजिक संदर्भ और समानता का अर्थ किसी राज्य समाज की उस स्थिति से है जिसमें उस समाज के सभी लोग समान अधिकार या प्रतिष्ठा के सम, प्रतिष्ठा के समान रखते हैं। सामाजिक समानता के लिए कानून के समा, सामने समान अधिकार एक न्यूनतम आवश्यकता है, जिसके अंतर्गत सुरक्षा, मतदान का अधिकार, भाषण की स्वतंत्रता, एकत्र होने की स्वतंत्रता, संपत्ति का अधिकार, सामाजिक वस्तुओं और सेवाओं एवं सामान पहुंचाना आदि आते हैं। सामाजिक स्वतंत्रता और स्वास्थ्य समानता, आर्थिक समानता तथा अन्य सामाजिक सुरक्षा भी आती है। इसके अलावा समान अवसर तथा समान दायित्व भी इसके अंतर्गत आता है। जी हाँ दोस्तों, समानता का अधिकार हर चीज में धार्मिक स्वतंत्रता से लेकर के हमारी आर्थिक स्वतंत्र, सामाजिक, सामाजिक स्वतंत्रता और समानता के बारे में इस समानता के बारे में बताता है। इसके बाद आते हैं समानता के अर्थ में दो पहलुओं का समावेश है। पहला है नकारात्मक रूप से समानता का अभिप्राय क्या है। जाति, रंग, धार्मिक विश्वास, विश्वासों, लिंग, निवास स्थान या व्यवसाय के आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ कोई भी भेदभाव करना।
समानता का ऋणात्मक प्रभाव है। और इसके बाद सकारात्मक रूप समानता का अभिप्राय, सकारात्मक क्या रूप है समानता का ये जानते हैं अब। सकारात्मक रूप में समानता का अभिप्राय है कि सभी लोगों को अपने विकास के लिए समुचित सुविधाएँ प्राप्त हो सकें, जिससे यह साथ साथ यह भी ज़रूरी है कि प्रत्येक व्यक्ति को सामाजिक दृष्टि से या राजनीतिक दृष्टि से उतना ही सम्मान दिया जाना चाहिए जितना कि किसी अन्य व्यक्ति को प्राप्त हो। सभी को भोजन, वस्त्र, निवास सुविधा, निवास की सुविधा उपलब्ध होनी चाहिए। और स्वत आइए अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बुलेट पॉइंट्स की ओर, जो है स्वतंत्रता का अधिकार। दोस्तों जानते हो स्वतंत्रता का अधिकार हो क्या होता है? स्वतंत्रता आप सभी जानते हो, अधिकार मैं आपको समझाने वाला हूँ। स्वतंत्रता का अधिकार भी हमारे छह मौलिक अधिकारों में से एक है, जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 19 से 22 में किया गया है। इस संबंध में अनुच्छेद 19 में सबसे अधिक जरूरी है कि मूल मूल संविधान के अनुच्छेद 19 द्वारा नागरिकों को सात स्वतंत्रताएँ प्रदान की गई हैं और इनमें से छठी स्वतंत्रता संपत्ति की स्वतंत्रता थी, जो चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन संशोधन द्वारा संपत्ति के मौलिक अधिकार के साथ साथ संपत्ति की स्वतंत्रता की समानता कर दी गई है और जब नागरिकों को छह स्वतंत्रताएँ ही प्राप्त हैं। जैसा आप जा, सभी जानते हैं नाग अनुच्छेद चौवालीस के अनुसार अनुच्छेद चौवालीस के अनुसार जो प्रॉपर्टी यानी संपत्ति का संपत्ति की स्वतंत्रता थी उसे अलग कर दिया गया है और अभी हमारे पास छह स्वतंत्रता हैं जो मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा। विचार और भविष्य की स्वतंत्रता। नंबर दो अस्त्र शस्त्र रहित और शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता। नंबर तीन समुदाय और संघ निर्माण की स्वतंत्रता। नंबर चार भ्रमण की स्वतंत्रता। नंबर पाँच निवास की तो स्वतंत्रता। नंबर छह व्यवसाय की स्वतंत्रता। इसका मतलब भी मैं आपको समझाता हूँ। कोई भी इंसान भ्रमण की स्वतंत्रता से अभिप्राय यह है कि कोई भी इंसान कहीं पर भी घूम सकता है पूरे भारत में बिना किसी रिस्ट्रिक्शन यानी रोक टोक के। उसके बाद निवास की स्वतंत्रता, कोई भी इंसान कहीं पर भी रह सकता है लेकिन वह जगह कोई गैरकानूनी ना हो तो। और छठा व्यवसाय की स्वतंत्रता, भारत में कोई भी इंसान कोई भी व्यवसाय कर सकता है, उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन उसको लाइसेंस लेना किसी भी व्यवसाय के लिए ज़रूरी है। आते हैं अपने नेक्स्ट पेज की ओर, जिसमें स्वतंत्रता की सकारात्मकता और नकारात्मकता का तुलना की है तुलना की गई है। जी हाँ दोस्तों, जैसा आप देख सकते हैं, स्वतंत्रता, सकारात्मक स्वतंत्रता और नकारात्मक स्वतंत्रता क्या होती है। और इसके बाद आते हैं हम स्वतंत्रता व समानता के बीच संबंध। आप ये खुद पढ़ लीजिए, मैं आपको स्वतंत्रता और समानता के बीच संबंध बताता हूँ। विचारकों के साथ एक समूह द्वारा स्वतंत्रता और समानता के अवधारणाओं को व्यक्तिगत शक्ति के प्रभाव के अपवाद के रूप में परिभाषित किया गया है। स्वतंत्रता के रूप में विचार विमर्श किया गया है। इससे पता चलता है कि आदर्श वैचारिक परस्पर पर पूर्ण स्वतंत्रता ही समानता का अर्थ है। इसके बाद आते हैं हम अपने नेक्स्ट पेज की ओर।
इसके पहला बुलेट पॉइंट से ही स्टार्ट करते हैं। स्वतंत्रता और समानता के बीच संबंध जटिल है क्योंकि इसके लिए कुछ लोग जिन्होंने समय की शुरुआत से संघर्ष किया है और आज तक संघर्षित हैं, यह दो शब्द दृढ़ता से जुड़े हुए हैं। हालाँकि अभिवाज अविभाज्य नहीं है। समानता का सरल अर्थ है कि गुणवत्ता, शक्ति, स्थिति या डिग्री में समानता। सरल शब्दों में यह अन्य लोगों का समान है। स्वतंत्रता नियंत्रित या असीमित होने के बावजूद कार्य करने और सोचने में सक्षम होने की स्थिति है। इन दोनों के बीच स्वतंत्र संबंध स्वतंत्रता प्राप्त करने से पहले शुरू होता है। स्वतंत्रता के बिना किसी के पास दूसरों के बराबर होने की क्षमता नहीं होती है, क्योंकि यह वह नहीं कर सकते जो वह चाहता है। इसके बाद बहुत सारे इतिहासकारों ने, बहुत सारे पॉलिटिशियंस जो पॉलिटिक्स का ज्ञान रखते हैं, उन्होंने क्या क्या कहा है तो जानते हैं दोस्तों। टेकोविल ने कहा, जब मनुष्य की पूरी तरह से स्वतंत्रता नहीं हो जाते तो वह बिल्कुल समान नहीं हो सकते। जो स्वतंत्रता स्वतंत्र नहीं है उसके पास एक मालिक है जो उसके लिए अपनी पसंद के हिसाब से नियम कानून बनाता है। वह अपने आप को स्वामी से छुटकारा दिलाने और राजनीतिक स्वतंत्रता हासिल करने एक का एकमात्र तरीका शासन के खिलाफ शासन के खिलाफ सभी लोगों के पास अब कार्य करने का अवसर है। सभी लोगों के पास जो वे चाहते हैं और इस वजह से उन्हें समान समान माना जाता है। उसके बाद आते हैं अपने नेक्स्ट पेज की ओर। उस पर लिखा है स्वतंत्र, नेक्स्ट बुलेट पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। स्वतंत्रता और समानता में तना, तनाव की स्थिति में मौजूद है, लेकिन पारस्परिक रूप से एक दूसरे पर निर्भर है, क्योंकि स्वतंत्रता समानता के बिना व्यर्थ है और समानता स्वतंत्रता के बिना वास्तविक स्वतंत्रता नहीं होगी। समानता स्वतंत्रता के लिए आवश्यक है और स्वतंत्रता की संभव बनाती है। पूर्ण समानता ही स्थापना से सम, समानता का नुकसान भी हो सकती है। उसके बाद नेक्स्ट बुलेट पॉइंट जो स्वतंत्रता और समानता का विकास स्वतंत्रता की घोषणा के साथ साथ शुरू होता है, जिसे मिसाल कायम की जाती है। सभी पुरुषों और समान को बनाया जाता है। इस बिंदु तथा समानता तक ऐसी चीज भी जिसे प्राप्त नहीं किया जा सकता, यह लगभग एक विदेश विचार था। अब इसके बाद हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पर आते हैं। स्वतंत्रता और समानता के संबंध पर दो प्रकार में विभाजित विचारकों की विचारधाराएं हैं, विरोधी विचारधारा और सकारात्मक विचारधारा। चलिए जानते हैं विरोधी विचारधारा क्या होती है। विरोधी विचारधारा, इस विचारधारा के मानने वालों का मत है कि स्वतंत्रता और समानता की दूसरी दूसरों की परस्पर विरोधी है, क्योंकि स्वतंत्रता पाने पर समानता खत्म हो जाती है। इसके बाद आते हैं सकारात्मक विचारधारा। इस विचारधारा को मानने वालों का मत है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के पूरक हैं तथा स्वतंत्रता के बिना समानता एवं असमानता के बिना स्वतंत्रता हासिल नहीं की जा सकती। इसके बाद एक महान विचारक हैं, उनका नाम है भूपेंद्र सिंह बेनीवाल के अनुसार स्वतंत्रता तक तब तक ही स्वतंत्र है जब तक एक की वह समाज के अन्य लोगों के आगे बढ़ने एवं जीवन के तरक्की करने का समान अवसर प्रदान करे। एक एक दूसरे के मताधिकारों अधिकारों का हनन ना करे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि नियंत्रित स्वतंत्रता ही असली स्वतंत्रता है। किसी व्यक्ति, गुट, राज्य या समाज के मनमर्जी करने हम स्वतंत्रता नहीं कह सकते, क्योंकि वह फिर स्वच्छ या निरंकुश की श्रेणी में आ जाती है। वह एक समाज को हर व्यक्ति द्वारा अपनी मर्ज़ी और उल्टा सीधा कार्य करने पर अराजकता की स्थिति में आ जाती है। उस स्थिति को स्वतंत्रता कतई नहीं कह सकते। आते हैं पेज नंबर नेक्स्ट पे, पेज नंबर फिफ्टीन। हर व्यक्ति की क्षमता अलग अलग होती है। अतः स्वतंत्रता की स्थिति में यदि कोई व्यक्ति अधिक सक्षम या ताकतवर व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता का दायरा इतना ज़्यादा बढ़ा लेता है कि वह दूसरों के अधिकारों का हनन करने लगे, तब स्वतंत्रता समाप्त हो जाती है, क्योंकि स्वतंत्रता तभी संभव है जब वह समाज के हर व्यक्ति के लिए व्यक्ति के लिए लिख लिए हो, ना कि किसी एक व्यक्ति के लिए। इस प्रकार बुलेट पॉइंट से नेक्स्ट हमारा, इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि समानता को पूर्ण समाज की एक जैसा समरूप बनाने के रूप में नहीं मानते कि यह यहाँ पर समानता का अर्थ हर व्यक्ति को अपनी क्षमताओं का उपयोग करते हुए एवं अपने सीमा पर रहते हुए विकास एवं स्वयं का विकास, अपने परिवार का विकास करने का अधिकार देना है। ये तो था हमारा आज का, आज स्वतंत्रता और समानता के बीच संबंध। और इसके बाद हम आते हैं कंक्लूजन पर, जो निष्कर्ष मैं आपको पढ़कर सुनाऊँगा। निष्कर्ष शुरू करते हैं। इन सभी बातों को ध्यान में रखकर हम यह कह सकते हैं कि स्वतंत्रता एक ऐसा अधिकार है मनुष्य के ऐसा नियंत्रणों का प्रभाव जो व्यक्ति के विकास में बाधक हो एवं मनुष्य के मौलिक अधिकारों की रक्षा करे। और अगर हम बात करें तो समानता की, तो वह इसे निष्कर्ष निकलता है कि समानता एवं का अभिप्राय इतना ही है कि प्रत्येक नागरिक को अपनी योग्यता सिद्ध करने के लिए समान सुविधाएँ प्राप्त होनी चाहिए। वास्तविक स्वतंत्रता स्वतंत्रता समानता के वातावरण में ही पनप सकती है। समानता के अभाव में स्वतंत्रता का कोई मूल्य नहीं है, क्योंकि इस प्रकार की स्वतंत्रता का अर्थ शक्तिशाली लोगों द्वारा दुर्लभों को दबाने का अधिकार हो जाएगा। अतएव स्वतंत्रता और समानता के अधिकार को एक दूसरे के पूरक समझना चाहिए। ये तो थी हमारी आज की वीडियो। दोस्तों, अगर वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी यूजफुल हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे, हमें इंकरेजमेंट करें। और अगर कोई भी गलती हुई हो वीडियो में या अगर आप किसी और अन्य असाइनमेंट पर वीडियो चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बताएँ और हमारे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। तो धन्यवाद दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो।